मेरे राज्य में प्रवेश करने वाले पोलोष मौत में समाजाते हैं और तुमने मेरे राज्य पर आक्रमन किया दुष्ट हाँ राणी तिलुत्तमा मैं तुम्हें अपने राज्य की राणी बनाऊंगा तुम्हारे रूप ने मोहित किया तिलुत्तमा का ये रूप पराय पुरुषों के काम वासना के लिए नहीं धर्ती पर ऐसे कोई पुरुष ने अभी जन्म लिया नहीं जो मुझे जीत सके जो मुझे जुका सके प्रभु अभी तो हद होगी अब तिलुत्तमा के श्राप का निवारन तो करना ही होगा नहीं तो किसी के श्राप के निवारन मैं कैसे कर सकता हूँ हाँ प्रभु पर तिलुत्तमा साधराण इस्त्री नहीं है वो इस्ष्वर से श्रापित अपसरा है अगर कोई ऐसा व्यक्ति मिल जाए जिससे उसकी श्राप मुक्त हो जाए और अगर निवारन नहीं हुआ और पूर्षों से हमेशा वंचित रहने के उसके शाप के वज़े से और खुद के रूप के घमन में तीलो तमाख इतने सारे पूर्षों को मार डालेगी कितने ही नारिया विद्वा होगी और कितने ही निर्दोष बालक अनाथ होगे इसलिए प्रभू मैं आपको विनंति करती हूँ कि आप ही कुछ करो सीता मैं तुमारी तकलिफ को समझ रहा हूँ मगर तिलो तमाख रूप के घमन को चूर चूर कर सके ऐसा कोई पुरूष प्रिथिवी में नहीं है इसलिए उस राज्य का रक्षा महाबले हनुमान करेंगे पुज़क समा करो प्रभू मैं अखंड ब्रह्म चाली हूँ मैं त्री लोक में संकट मोचन के नाम से जाना जाता हूँ अनुमान जी आप तो संकट मोचन हो ना आप उस राज्य की रक्षा करेंगे और उस राज्य में कोई भी पुरुष को जाने से रोकेंगे तो हत्याय नहीं होंगी जैसी अगना प्रभू प्रभू वो पुरुष कहां मिलेगा कब मिलेगा कली युग में दरिया की किनारे मचलियों की पेट में आल्याक प्रभू झालाओ नरन्याओ महराच महराच लीजी आपके लिए मैं भोजन लाया हूँ क्यों भाई तुम वहां क्यों खड़े हो आगे आजाओ प्रभू इस गरिप के सुकी रोटी को सुविकार करें लाओ बेटा अरे ये क्या कर रहे है महराच मिष्टान को छोड़कर आप सुखारोटी खा रहे है तुम अमीरों के मिष्टानों से मुझे ये सुखारोटी ज़्यादा पसंद है भिक मंगा स्वात क्या जाने मूर्क तु ही कुछ नहीं जानता है ये देख अलाख निरंजान ये देख गरीबों का खुन चूस के बनाये हुए तेरे मिष्टान उसमें से खुन की धारा टपक रहे है और ये गरीब के पसीने की महनत की रूटी इसमें से दूद की धारा बहे रहे है मुझे माफ कर देजिए गुरुजी आप सच कह रहे हैं गुरुजी मेरे घर में आज सस्तंग है आप वहाँ पधारे और मेरे वन्ष को अखंड रहने के ऐसा आशरवात दीजिए गुरुजी जाओ सांती से तुमारे घर के जाओ देवी माता तुमारी सारी इच्छाय पूरी करेंगे भजो भजो जपो रे सभी जय जय अंबे मा भजो भजो रे जपो सभी जय जय अंबे मा खिलो खिलो रे गाओ सभी जय जय अंबे मा भजो भजो रे जपो सभी जय जय अंबे मा तेरे सामने बिनती करती हूँ तेरे आखों में बसती है धरती जय जय लो आरती गाओ सभी बोलो जय अंबे मा खिलो खिलो रे गाओ सभी जय जय अंबे मा तेरे घोडे की है सवारी तेरे घोडे की है सवारी तेरी सूरत भड़ी प्यारी तेरी सूरत भड़ी प्यारी बली हारी जाओ मैं बोलो जय अंबे मा खिलो खिलो रे गाओ सभी जय जय अंबे मा मा तू है बड़ी कल्यानी मा तू है बड़ी कल्यानी तू है सूरज की पतरानी शामा कर दे मेरी प्यारी मा बोलो जय अंबे मा खिलो खिलो रे गाओ सभी जय जय अंबे मा खिलो खिलो रे खिलो सभी जय जय अंबे मा भचो भचोरी जपो सभी जय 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 अंबे मा हुआ है बर भचोरी जय जय माझ खिलो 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 जय जय एै जय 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 झाल मा क्षमा करो मा हमारा प्रशाद तो आपको मिला ना हाँ तुम्हारा प्रशाद मिला जाओ अब आगे की तैयारी करो जाओ महरानी तु क्यों रो रही है तुम्हे किस बात का दुख मा इसकी शादी को आठ साल बीट गए अभी तिक इसकी गोद नहीं भरी अशिर्वात दो मा अशिर्वात दो बेटी बेटी मा आप जो कहेंगे वो कठिन व्रत करूंगी आपको सोने का मुकुट पहनाओंगी पर मेरी कि सूरी गोद भर दो मा मेरा बांच पंदूर कर दो मा बेटी मैं सबको सही सला देती हूं और सबको अंचस देती हूं पर सरस्वती सुन लो कि इस भवन में तेरे भाग्य में कोई संतान्सुख नहीं मा पूरत की पत्रानी को आप ऐसे गहोगी हाँ बेटी बेटा या भी नहीं है नहीं तो नहीं तो चुटके बजाते ही तुमारी कोक को मैं भर देड़ी को कि मैं अगर आप कौन सुनेगा को हूम सुनेगा कौन सुनेगा को अरे से फगवान उ्ट हूमकिकला कैसे हो इस कहा regular said जो तो पिर संतांसो कैसे होगा नहीं नहीं 90 को जिसका भगवान उठे उसका भला कैसे हो नहीं नहीं मारा अंदल नहीं कहा कि संतान सुख नहीं दूसरा कोन इसकी गोद भरेगा सरस्वती इस जीवन में तेरे भागे में संतान सुख नहीं संतान सुख नहीं बांज रहने से अच्छा है तो मर जाना है मरना अच्छा है मात है अब तो बस एक ही मर्ग है है मात है हिसाद्स हो में अ अलाक नीरंजन आत्म हत्या पाप है मैया पाप और पुर्ण्य की परवाह मरने वाले के मन में नहीं होती मुझे मरने दो जोगी राज मुझे मरने दो मैया कहने वाले भगवे भेगदारी तुम भीतर के भेद को जानते नहीं जानते हो तो पुत्र बन के मेरे कौक को भरदो अब भरदो मेरे खाली गोद को और मिटादो मेरे बांच बन को तब मैं मानूंगी कि भाग्य लेखने वाले भगवान से तुम्हारे भेद की भक्ती बड़ी है मेरी शक्ति के जोर पे तुझे पल में पुत्र दे के तेरा बांशपन टाल सकता हूँ परिश्वर की इच्छा के बिना मैं चमतकार नहीं कर सकता हूँ मैया पुत्र देने का जूटा लालश दे कर मेरा रस्ता मत रोकिये जूठी लालश नहीं देता हूँ मैया तो तुम्हारी जबान बंद रखो और मुझे मरने दो तुझे मरने दू तो मुझे पाप लगेगा अगर मुझे जिन्दा रखना है तो मेरी गोद को भर कर मेरा भाग्य सुधार दो अगर भाग्य सुधार ना है तो इस सादू के वच्चन से बंधना होगा जिस दिन तेरे पुत्र को वापस लेने आओ उस दिन एक पल की भी देरी किये भीना तेरा पुत्र मुझे दे देना जोगी राज अगर मेरा बांचपन दूर हो जाए तो सूरज के सामने मेरे सौभागे के सिंदूर की सोगन खाकर कहती हूँ कि उससे जुड़ी हुई माया आप के आते ही मैं छोड़ दूँगी तोलए भबूती पानी में घोल के अपने पती को पिला देना तेरे घर पे बच्चा होगी जोगी राज अलाख नीरंजान स्वामी, स्वामी देखो ये भबूत एक महात्मा मिले थे उन्होंने कहा कि तुम्हारे पती को पाने के साथ पिला दो जरूर संतान होगी फिर मैं माताजी का वरत रखूंगी सोने का मुकुट चड़ाऊंगी पूरा गाउं को भोजन कराऊंगी मुझे कोई बांज नहीं कहेगा अरे, आप कहां जा रहे? किसी राजा को एक बहात्मान विवुती दिया था ऐसे? हाँ, उनकी मनुकामना पूरी हो इसलिए राजा ने जैसे उस विवुत को गरहन किया और थोड़ी दिर में वो मर गये मैं बाहर जा रहा हूँ बाद में आके पिता हूँ पैया रखना संथान के लिए पती को खौ दूँगी पती को खौ दूँगी पती को खौ दूँगी पती मर गया मैं ये भवुत नहीं दूँगी हां? अपमान धोर अपमान हलाक ही रणजान सरस्वती सरस्वती ऐसे उदास क्यों हो ये उदास ही तो अब मेरा दिल बेठा जा रहा है स्वामी नहीं नहीं ऐसा मत कहो सरस्वती मैं ब्यूबती खाने के लिए तैयार हूँ जानती हूँ तो लाओ, लाओ कहां है वो विभूत पर स्वामी मैंने वो विभूती फेख दी हैं सरस्वती हाँ स्वामी पुत्र परप्ते के लिए मैं पती को खोना नहीं चाहती मगर सरस्वती मुझसे तुमारी ये उदासी देखी नहीं जाती नहीं देखी जाती ये शब्द तुम्हारे जुबान से आ रहे है या तुम्हारे दिन से मेरा दिल कह रहा है सरस्वती तो स्वामी मुझे हसना देखना चाहते हो तो तुम दूसरी शादी कर लो क्या? संतान के लिए उस संतान को मैं अपनी संतान मानूँगी उसको प्यार करके मैं अपने मन की भुग बिटाऊंगी मेरे भाग्य में संतान सुख नहीं नहीं तो तुम्हारे कोक से पैदा होता पर स्वामी आज मेरी उदासी तुमसे सही नहीं जा रही पर कल को लोग अगर मुझे बांच कहेंगे तो क्या तुमसे सहा जाएगा सरसाती आते जाते मेरा अपमान करेंगे कदम कदम पर मेरा अपमान करेंगे यह तुमसे देखा जाएगा नहीं सरसाती पल-पल मेरा दिल रोता है मेरे आखों से आसू के बदले खून की धारा बहते रहेगी कि तुम देख पाओगी क्या सरसती तुम मुझे मरने नहीं दोगे और गाउवले मुझे सुक से जीने नहीं देंगे यह जिले कहती हूं माथी पर लिखी उई लकीर मेरी दूसरी साधी से ठीक नहीं होगा इसने चलो चलो कई जात्रा में घुमाते हैं घाओ बदलने से भागे नहीं बदलता जरूर बदलेगा सरसती पिछले जनम का कोई पाप ही होगा जो इस जनम में मिल रहा है हम जात्रा में जाएंगे तो शाय सवामी सब्सक्राइब करें नर्मदार यहां आई अधर बैट तुम्हें पता चला वो गोदा ने अपने पती को मारा उसके पती ने भी कोई गलती की होगी पर उसका पती भी भाघुत हिम्मत वाला मसें क्ला या इसे ही गोदी ने बेलन निकाला वह इसे ही वह खटिये की नीचे घुज गया फिर गोदी ने कहा कि तुम खटिये की नीचे से बाहर आदो या मैं बेलन के साथ अंदर आऊं फिर ऐसे उसने मारा कि तूड़ गया पती का सर नहीं बेलन दोनों कचे थे पती का तो ऐसा हुआ कि दो दिन में ठीक हो जाएगा पर बेलन का तो खर्चा हुआ ना तो ऐसे करना तुम देरे पती के लिए धोकाई इस्तमाल करना तो क्या मुझे तो किसी की पंचाट करना यह अच्छा नहीं लगता मेरा तो ऐसे ही भला और मेरा घर भी भला और मेरा बहना यह कौन नहीं भगवान वह द्वार कदीश वह रुखमिणी मेरी बेहन होती है मैं जाती हूं मासी अरे जाती कहां है बैठो ना अरे अपने गाउं के वाश अरस होती है ना वह बांज पिछले आट नौ मैंनों से दिखाई नहीं दी भगवान जाने वह गाउं से कहां चली गई है और वा भगवान भला कि यात्रा पूरी करके वापिस आगे अभी तब कोई नतिजा सामने नहीं आया कब पता चलेगा प्रभू कब क्या हुआ कि नहीं रोते हां नहीं रोते मैं आ गई ना अरे रहने दे रहने दे प्यार करके मेरे घर से जूला हटाओ की मेरी बेटी को चिनना चाहती हो लाओ मेरी बेटी बांच कही की अरे अज सुबह सुबह इस बांच का मूँ कहां से देख लिया अब आगन थोड़ी देरी से भी तो नहीं उड़ती बांच कहीं की अरे सुबह के वक्त इस बांच का मूँ कहां से देख गया ऐसे यात्रा करने से कोई बालक पैदा होता है बांच रेने से अच्छा जहर खाके मर जाना प्रभू मेरी एकधारी यात्रा शायद अधुरी रह गई है मेरी पूजा भक्ते में तुम्हें का कमी लगी ऐसा भी मैंने कौन सा पाप किया है कि तुमने मुझे स्त्री का आउतार दिया पर संतान नहीं दी तुम यह चाहते हो कि गाउं की ताने मुझे सहने पड़े नहीं तुम्हारी यह उच्छा मैं कभी पूरी नहीं होने दूंगी देखो देखो यह जहर भग्तकव ऐसे मरता हुआ देखकर तुम अपने आप में भगवान बने रहते हो मैं मरूंगी तुम्हारे सामने अरे यह बाले यहां पर कौन फेट कर गया यह ले बबुती तेरे घर में बच्चा होगा मेरी दी हुई बबुती खाली न जाएगी इस बालक का नाम गोरक होगा यह तो मेरा बेटा है मेरा बेटा मेरा बेटा मेरा बेटा मेरा बेटा मेरा बेटा सरसती स्वामी स्वामी देखो हमारा बेटा यहां से पैदा हुआ महात्मा ने दी हुई बबुती मैंने यही पर फ मेरा पर क्या मगर सरसुती सब कहेंगे कि यह कोई पाप है किसी का नहीं हो सकता है कोई जान बुचकर यहां छोड़ गया हो आज तुम इसे अपना लोगी मगर किसी दिर इसका असली हगदार आकर इसे मांगा तो तब तुम्हें इसे वापस करना होगा नहीं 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 यह दूँगी पर सरसुती तुम्हें बले वरोसा नहीं होगा पर मुझे विश्वास है यह मेरा बेटा है मेरा लाड है अरे धर पे बेढ़ती हूँ ठर पर यह अही पैठती हूँ वह क्या है ना तुम्हारे मौसा लेकर आये थे ना तो कभी-कभी पहन लेती हूं अरे मौसी साधी के समय अलग कपने जाते और मय्यत के समय अलग कपने मत्लब मुरख तुम ऐसे कहना चाहता है कि मेरे जनम दीन के पहले में कुछ ना पहनू मुरख पंचाईती यह गाउं के पंचाइट करने से अच्छा कुछ काम करना सीखो अब मुझे ही देख लो मैं किसी के पंचाइट करती हूँ क्या वैसे तो मैं भली मेरा घर भला और मेरा वेनों ही बला कि अलग नियुक्त नहीं दूंगी मैं गौरक को नहीं दूंगी अलग नियुक्त नियुक्त नहीं दूंगी मैं बिख्षा दे मैं देती हूँ अलग मिरंगान नहीं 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 गोरक गोरक क्या है दुर्गा मंदिर नहीं जाना है क्या मैं तैयार हूँ मा मैं मंदिर जाओं जा बेटा बेटा गोरक रुको जरा कि मेरे बेटे को किसी की नजर ना लगें जाओ संभाल कर जाना हाँ कि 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 सरसोती कि सोच रही हो कहूंगी तो आप मुझे पागल कहोगे और कहे बगर में रह नहीं सकती गोरक और दुर्गा का मन मिल गया है जानता हूं भगवान ने चाहा कि बड़े होने के बाद इन दोनों के बीच ऐसा ही मन मिला प्रहे तो मैं एक दिन दुर्गा को अपने घर की वहू बनाँगी अरे पगली अभी तो इनके दूद के दाद भी ने होगे और तुम कल के बारे में सोच सुच कर इतना खोए जा रही हो कि आज हमें आरती में जाना ये भी भूल गई आनंद मंगल करू आरती दत्त गुरू करू सेवा आनंद मंगल करू आरती आनंद मंगल करू आरती प्रेम भक्ति से पूजा करू प्रेम भक्ति से पूजा करू चडाओ मेवा मिष्ठान आनंद मंगल करू आरती दत्त गुरू करू आरती आनंद मंगल करू आरती करू आरती मेरे आंगन तुलसी के पोधा मेरे आंगन तुलसी के पोधा शाली ग्राम की सेवा आज शाली ग्राम की सेवा आनंद मंगल करू आरती जै दुरू अंतर की सेवा आनंद मंगल करू आरती करू आरती अडशत तीरत गुरू जी के चरण में गंगा जमुना रेवा आनंद मंगल करू आरती जै करू अंतर करू आरती आनंद मंगल करो आरती करू आरती त्रिभु अन्स्वामी अंतर्यामी दर्शन देदो देवा रभु देदो दर्शन देवा आनद मंदल करू आर्थी जै करू आर्थी सेवा आनद मंदल करू आर्थी करू आर्थी कहत कबीर सुनो भै सादू तहत कबीर सुनो भै सादू जग में तुझसा न कोई आहा जग में न तुझसा न कोई आनद मंदल करू आर्थी जै करू आर्थी जै करू आर्थी आनद मंदल करू आर्थी जै करू आर्थी जै करू आर्थी आनद मंदल करू आर्थी करू आर्थी प्रेपी ए गोरक महा का देख रहे हो उस साधु को दुरुगा पता नहीं क्यों मुझे भगवा रंग बहुत भाता है आरती होने के बाद एक पल नहीं रुके ए रंग देखने दे जवाब जवाब तो तू मुझे दे हाथ धोकर मेरे पीछे क्यों पड़ी हो सच कहूं बहुत बार तो दिल की बात जुबा तक आते आते रुख जाती है और गले में आकर अटक जाती है और मैं कह नहीं सकती पर आज पर आज इसा लग रहा है कि कह दू अच्छा है तू कहदा कहना पड़ेगा अरे तू पूरे बेवकुफ हो मेरे आखों में आने वाले अक्षरों को तुम पढ़ी नहीं सकते और मैं कोई हनुमान जी नहीं हूँ कि मैं तुम्हें सीना चीर के दिखाऊँ इसलिए अब तो बोलकर ही दिल को हलका करना पड़ेगा वकर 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 करती रहती हो मगर जो कुछ कहना है वो तो नहीं कहती है दुरुगा हम तो बच्पन के साथ ही है एक दूसरे की मन की बात हम ना जाने ऐसा हो सकता है बताओ दुर्गा तुम्हारे मन में हमारे बच्पन की यादे ओ मेरे मन में मेरे मन में तो अपने सुनेरी भविशे के सपने है दुर्गा मुझे भी तुमसे एक दिल की बात बतानी है कहो न दुर्गा पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लगता कि अपना मार्ग अलग है अलग अधुर्गा तुम्हारा मार्ग है ग्रियस्ती और मेरा मार्ग है सन्यास दद तेरी की बारा साल के बाद भी तुमने मूँ खोला तो ये बोले अरे गोरक, बल में प्रभू विराश्ता है बल में रहने वाले प्रेम रुपी प्रभू को पहचानो बाकि ग्रस ताश्रम किये बगर तुम सन्यास की तरफ चलोगे तो एक दिन तुम घार और सन्यास दोनों खोदोगे इसलिए ये गोरक, पै अपने माबाप को भेजो या तुम अपने माबाप को भेजते हो किसलिए? अपने सगाई की बात करने के लिए दुरगा, ये तो अपने भाग्या रिखा में लिखा होगा अगर वैसा ही होगा मैंने तो भाग्या की किताबे पड़ी नहीं पर मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हें प्रेम का पाट तो पढ़ाना ही पड़ेगा चलो, मैं तुमारी गुरू, तुम मेरे चेले आज से सुरू करते हैं तुरगा, इस तरी होकर ऐसी बाते करती हो तुम मुझे बहुत अच्छे लगते हो मेरा लोटा गिर गया अरे सुन, तु अकेला आज पी देखके इस तरह से लिपट रही है अरे ये तो अच्छा है कि मेरा मन मजबूत है वरना तो मेरी इज़ित लूप जाती में गाव में मुझे दिखने लाइक नहीं रहता अरे मुझे कहीं पर अपना मुझे चुपा के बैठना पड़ता है पगले तुम तो ऐसे के ऐसे ही रहोगे नारियल के जाड़ जैसे बड़े हो पर खजुर रह गये हो शामल सच बताना हो तुम्हें शादी करने का मन नहीं होता है ना पर वो मुझे सरम आती है मुझे रोज ऐसा लगता है कि गाउं की गलियों में से मेरी बारात निकलती होगी मेरा एक अच्छा सा घर हो और घर के आंगन में मैं बैठा बैठा एक अच्छी सी दुकान चलाता हूँ और वो यानि कि मेरी घर वाली रसोय में बैठके मेरे घर की रोटी पकाती हो एक बड़ा बच्चा मेरे पास बैठा हो एक चोटा बच्चा उसके पास बैठा हो एक बाहर आंगन में खेलता हो एक जुले में जुलता होगा एक गोदी में चिपका होगा और एक एक पेट में इतनी सारे बच्चे तो शादी कर लो ना बन जाओ ना राजा बोले और दाडी हिली शादी किसे करू पीपल छे क्यों मैं नहीं हूँ तू चलो पूछो मेरी मा से तेरी मा तो पूरी मेर्ची की कोनी है उसका बस चले तो मेरी दुकानदारी तो क्या मेरा फिरी भी बन करवा वीरपुरुष होकर मेरी माँ से डरते हो अरे वीरपुरुष तो खाली बाते ही करते होंगे और उसमें तेरी माँ उसके सामने तो भल भले चूप हो जाते तो फिर तुम्हारी माँ के सामने छोटे से पिलने की क्या मज़र पर एक बार पुछने में तुम्हारा क्या जाता है मां, दूसरा कुछ खास नहीं जाता है, मेरा जी घपरा रहा है तुजाने दो, कुछ नहीं होगा देखो, मेरी मा भी ढूण रही है तुम शादी का पूछोगे न, तो ना नहीं कहेगी तुरत हाँ कहेदेगी इस उमर में तेरी मा को सादी का मन हुआ पागल मेरी मा को नहीं, मैं तो मेरे लिए कह रही हूं देखो सुनो, वो जो कहेगी न, तो हाँ हाँ करना हाँ हाँ करू वो भी हाँ कहेगी, हाँ, चलो मेरे साथ अधे पर रुख तो सही, पहले मुझे दूले जो से, कपड़े तो पहनने थे हाध में तल्वार ले लेने थे और सबसे पहले गीरा हुआ लोटा ढून लेने थे लोटा अे लोटा तु कहां है तेरी लोटी बुला रही है मुपके उसके सामनें हां नहीं हां डरना नहीं डरना नहीं डरना नहीं अरे ऐसा बोल बोल के मुझे याद मत दिला मेहना मैं तेरी मां को बेधनक पुछ लूँगा तेरी और मेरी साधी की बात कौन है अरे कौन है अरे अब क्या हूँ गया अवा निकल गई इच्छा खत्ब हो गई अरे मुझे यहां बोलाने से पहले तेरी मां को तुझे बोल के तो रखना था कि इसाध फेपड़े फट जा ऐसी चिल्ला है नहीं अरे कोई बोलता क्यों नहीं जबान पर छाले पड़ गए है कौन शामल तुम तू यहां किसली आया है बोल चिल्लाओ नहीं मां वो डरता है डरता है क्यों मैं कोई बागिन हूँ है मैं लोगों को फार के खाती हूँ है है यह सब कहने के लिए तुम यहां आये हो है अरे तो मैं हाँ हाँ बोलने का इसने मुझे सिखाया है बाकी मैं तो अपना साधी का निमंत्रन देने आया हूँ तुमंहारी शाधी है किसे साथ ये तुम्हारी अंजु के साथ तुम मेरी साधी में आओगी ना पूरे गाउं में डून डून के तुम्हें मेरी संजु ही मिली अरे आप समझतार हो लेकिन इसमें इतना चिला दी क्यों हो आप हाँ बोलो तो जल्दी सादी फटा फट बच्चे और फिर एक दो तीन चार पाच्छे साथ बस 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 जो अगर इसे कबूल हो तो हाँ मा है मा ये तुम क्या कर रही हो? अच्छे से चान बिण कर लेती हूं मेरे पिता जी ने तुम्हारे पिता जी को बिना चान बिन के लेकर आये तो एकी धोके में गिर पडे। दोका तो पक्का निकला पर इसके पिताजी कच्छे निकले पेचारे मुझे भरी जवानी में अकेला चोड़के चले गए आपको अकेले भरी जवानी में चोड़के क्यों चले गए अरे क्यों आपको साथ में लेके नहीं गए मेरे पगले, क्या बोला तुने? अरे नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, ये तो इसके बाप का पस्तावा कर रहा है तो ठीक है तो अभी हमारा रिस्ता पक्का है ना? हाँ पक्का, पर एक शर्थ है देखो शामल, पूरा गाउ ये जाता है कि इस तापी को नर्मदा की जैसे पूरे गाउ के पंचाट करना अच्छा नहीं लगता मेरी तुम मैं भली, मेरा घर भला और मेरा बहनोई भला बहनोई? हाँ, वो द्वार का दिश, रुकमिणी मेरी बहन है हाँ, इसके पिदाजी की बहुत इच्छा थी, कि मुझे द्वार का दिश के यात्रा पर ले जाए अधूरी रहेगी, अगर तुम मुझे यात्रा पर ले जाओगे, तो ये शाधी पक्की तो फिर साधी पक्की, अरे तो फिर आप कहो तो मैं स्रवन के जैसे कंधे पे बिठा के पूरे चारो धाम की जात्रा करवादू अरे जात्रा तो क्या समसन में भी छोड़ के आओ मेरे पकले, क्या बलो? मतलब ये कि जीवन के अंतर आपका साथ दूगा जमाई बनके हाँ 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 जमाई बनके आई आई मौसिमा आई आई मौसिमा सज धज सवर के लटक मटक लटक मटक सज सवर के आई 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 मौसिमा आई आई मौसिमा सज सवर के आई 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 मौसि सज सवर के आई देश पर देश से महमन आए रोटी बनाती है मोसी चार पाई देश पर देश से महमन आते ही रोटी बनाती है चार पाई घर के बेटे का जन जलाती है घर के बेटे का जन जलाती है दुद्द बनाती है मोसी चार पाई आई आई मोसी मा आई आई मोसी मा सज सवर के आई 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 मोसी सज सवर के आई अरे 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 कहा चली मोसी आई इधर आजा इधर आजा अरे मिला इधर है इधर आइधर चुनरी पेहने रंग भी रंगी नाथ में नथनी पेहने चुनरी पेहने रंग भी रंगी नाथ में नथनी पेहने लासर मुछोड चले ये देखो बन ठन के हाई हाई नखरे वाली मा जुम के वाली मा सजी सवर के आई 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 मौसी सजी सवर के आई ठाकुर जी मेरे अब तो इनका प्रभु कुछ तो उथार करो ठाकुर जी मेरे अब तो इनका कुछ तो प्रभु उथार करो उठा दो इनको उपर नहीं तो ये उठा लो इनको उपर नहीं तो ये हम दोनों को मिलने न देगी बुढ़ी आई आई मौसी मा आई आई मौसी मा सजी सवर के आई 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 मौसी सजी सवर के आई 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 मौसी मा आई आई मौसी मा सजी सवर के आई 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 मौसी सजी सवर के आई पहुंचाना है उनको जल्दी करो जल्दी करो मनुदेना झाल जल्दी करो तथ जल आखका फॉ Suppose you खानेक पम्साव faucon कर ए निङो ए काम सुम से नि परलमोerness राँ यौन न दोड़ी inm...' को चलो अरे चले चलो आज आए रहे आज यह शर्टार जैए गुरुद тебе जैए धित्ता गुरु प्रभु घो रखे तुम्हें पता है मैं भगवान के पास क्या मांग रही थी तुने मांगा और तुने प्रभु के संग क्या मांगा और यह जानने कि मुझे क्या अवश्रक्त पर मुझे तुम्हें कहना है, जन्मों जन्म से जिस भगवान की मैं पूजा कर रही हूँ, वो तुम है ओ दुर्गा, डेव कहकर मानप का अपमान मत करो, मानप कभी देव बनी ने सकता पर मैं तुम्हें अपना भगवान मान चुकी हूँ, भले वो मुझे से रूठा रहे, पर पूजा करने में मैं कोई कसर नहीं छोड़ूँगी दुर्गा, इतना याद रखना, कि प्यार करने वाला हमेशा पस्ताता है पूजा करने वाले को कभी भी पस्ताना नहीं पढ़ता गोरक, बैठो, देखो, इनसान जब पत्थर को प्रभु मान कर उसकी पूजा करता है, तो पत्थर को भी भगवान का अउतार लेना पढ़ता है दुर्गा, तेरी ये पागलपन वाली बाते मुझे समझ नहीं आती है, और मुझे इसका जवाब नहीं चाहिए कहा जा रहे हो, तुम्हारे मुझे से जवाब सम कर ही जाऊंगी अगर मेरा प्रेम सच्चा होगा ना, तो एक न एक दिन ये जरूर रंग लाएगी दुर्गा, ये रंग वियोग का है, हमेशा प्रेम करने वाले को वियोग सहना ही पड़ता है और उस वियोग के बाद एक दिन ऐसा आएगा, कि संजोगों के फूल बरसते रहेंगे और उस दिन, उस दिन तेरे ये दुर्गा धन्य हो जाएगी गोरक, धन्य हो जाएगी गोरक जिस दिन तेरे पुत्र को वापस लेने आओ, उस दिन एक पल की भी देरी किये भीना, तेरा पुत्र मुझे दे देना नहीं, नहीं, मेरी जान भी जाए, पर जान से भी प्यारे मेरे गोरक को मैं तुम्हें नहीं दूंगी अगर वो महात्मा आएंगे, तो मैं उन्हें पैचानने से मना कर दूंगी पर, पर, गोरक खुदी चला जाएगा तो, तो डर गई, एक रास्ता है सरस्वती, साधू की बातों में आकर अगर गोरक जाने के लिए तैयार भी हो जाए तो उससे पहले तुम उसे भोग विलास में रास्ते से भटका देना गोरक की शादी करा दे सरस्वती, नहीं तो वो चले जाएगा, वो चला जाएगा सरस्वती, वो चला जाएगा, नहीं मां, क्या हुआ मां, गोरक बेटा गोरक, तुम मुझे छोड़ के चले तो नहीं जाओगी ना, मां तुमने कोई बुरा सपना देखा है, तुमे छोड़ कर मैं कहा जाओंगा, मां नहीं जाएगा ना, तुम मेरी कसम खाओ, मेरे सर पर हाथ रख कर कहो, कि तुम मुझे मा, तुम्हारे सर पर हाथ रखकर मैं कसम खाता हूँ, तुम्हें छोड़कर मैं कहीं नहीं जाओंगा, बस अपने मन से ये डर्वन निकाल दो, सोजा मा, आराम कर, बेठो बेटा, मुझे एक बात का जवाब तू, क्या मा, तुम्हें दुर्गा पसंद है न बेटा, मा, ये एकी बात तुम मुझे बार बार क्यों पूछती हो, इसलिए बेटा, कि तुम हाँ कहो, दुर्गा के साथ तुम्हारी सगाई, मैं पक्की कर लूँ, तुम बहुत जल्दबाजी कर रहें, मा, इतनी जल्दबाजी की क्या ज़रत है, और पीता जी बाहर गाउं से आज़े फिर करते हैं, ये जो ना कहेंगे, तुम चवाब दो, खाओ मेरी कसम, मा, तुम मुझे अपना सौगन दे कर बाद लेना चाहती हो, मा, मन से कहता हूं, मुझे सच में अपना छोटा बच्चा समझ लो, मा, तेरी एक पुकार पे मैं अपनी सारा जिवन अपन करदू, मा, तुम्हें जो ठीक लगे, तुम्हें जो ठीक लगे, वही करो, मा, तुम तो ये रिष्टा पक्का ना हाँ हाँ गोरग जैसा जमाई हमें कहां मिलने वाला था और दुर्गा जैसी बहु हमारे आंगन में आए ये सपना में काफ से देख रही थी बस तो आब आने वाली अश्टमी को अच्छा चोगड़िया देखकर हम दलो की सगाई कर देते हैं गोरग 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 ना जाने क्यों आज मुझे बहुत शर्माने का मन कर रहा है तुम्हारे साथ बाती करने में भी शर्मा रही है तुम्हारे आखों में नजर से नजर मिलाने जाती हूँ न तो में पलके शर्मो हया से जोग जाती है ए ऐसा क्यों होता है भला तुम्हारे पास शर्मा ओ ये नहीं होगा देखो सुनो शादी वाले दिन आंगन में हमारे आंगन में तुम अंदर आजाना और फिर अंदर से दर्वाजा बंद कर देना और कुण्डी लगा देना और मैं गद्डी पर सिंगार की हुई गुडिया की तरह बेटी रहूंगी और तुम धीरे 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 पास आना और फिर मेरा घुंगट उठाना मैं शर्मा कर सर जुका दूँगी और तु मेरी डोड़ी उठा कर मेरा मुँ उपर करना और मुझे मैं कब से बॉल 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 कर रही हो और तुम कुछ बॉलते ही नहीं हो मुझे तो लगता है कि मेरे बदले में तुम शर्म आते हैं पर कोई बात नहीं गोरा कोई बात नहीं अब तो यह शरम का परदा शादी के पहली रात में ही खुल जाएगा मैं लूट गया, मैं मरपाद हो गया, मैं एकदब खलास हो गया माल बेच के बुड़ी को जात्रा करवाई, फिर भी घर वाली नहीं मिली अरे शामल, क्यों रो रहे हो? अरे रो ने तो क्या करू? अरे आज गोरक और दूरगा की सगय हो रही है, गोरक तयार नहीं है, फिर भी उसकी बाद जबर जस्ती उसको करवा रही है और यहां मैं तड़प रहूं, मगर तेरी बाद तयार नहीं है शामल, रोना बत, शादी के लिए ना कहे रही है ना, पर हमें मिलने से थोड़ी ने रोकेगी अरे पर ऐसे खाली मिलने से क्या मतलब, साधी करके संसर बसा है, उसमें मज़ा है, पर अब तेरी मा कहती है कि मुझे और चार धाम की चात्रा करवा दे तो कुरा दोने यात्रा, कराले चात्रा, अरे तेरी बुढ़ी को यात्रा करने ले जाओ चार धाम की, तब तक तो मैं बुढ़ा हो जाओंगा, तो इससे अच्छा है तुम साधू बन जाओ, साधू? हाँ, और सुनो, हाँ, तेरी बात तो बिलकुल सही है, ऐसे भी साधी क करने का खर्चा करने की तो तैयारी है नहीं, इसलिए साधू बन के ही तुझा ले जाओंगा, अलग नीरंजन, हाँ, अरे ओ, गंगा मासी तारा, कहा हो आप, आओ चलो, एक-एक थाला उटा और सप्पे कपड़ा ढाको, कुसी की नजर ना लगे, हाँ, अब सब ठीक है, आ अथर में प्रभू प्रकट हुए, और दुर्गा, शादी के बाद उनके रोज पुझा करना, हाँ, दोके-दोके, पंदर के जैसे क्यों हस रही हो, पर अभी तो के लोग क्यों नहीं दिखाए देरे, अरे आती ही होंगे, अरे बैलो को चलने में देरी होती होगी ना, बैल अरे सगाई में बैल कहां से आ गये, लो, उनकी अगर गाड़ी भर के कपड़े और गहने होंगे, तो वजन उठा कर चलने में बैलो को तेरी तो होगी ना, पर दुर्गा, तू भी तेरे सास को गाड़ी भर के बच्चे देना, हाँ, चुप कर, प्रभू, आप तो जानते ह आऄ, ये संसार मुझे बैराग लगता है, बगवान, मुझे इस लगन के बंधन में मत बांधिये, मैं किसी की जिंदगे इस तरह बरबाद नहीं करना चाता, प्रभू, तुम्ही कुछ कर सकते हो, प्रभू, तुम्ही कुछ करो, प्रभू, अरे चलो, चलो, जल्दी करो, चल्ला निकलो जल्दी चल्दी जल्दी देरी हो रही है अलाग निरन जान कॉन जोगी राज हां हां मैं मैं अपनी आमानत वापस लेने आया हूं नहीं, नहीं जोगी राज नहीं, तेरे बांचपन से मुख्थ होने के लिए मैंने तुझे बच्चा दिया हाँ जोगी राज उसे मांगू तब तु वापस देने का वचन से बंधी हुई हो हाँ जोगी राज और तुने अपने सुहा की कसम भी खाई थे सच बात है जोगी राज पर मेरा बेटा तो अभी तक कुवा रहा है कठ़र तपस्या की उसकी उमर नहीं है मुझे अभी उसकी शादी करानी है उसके बच्चों के साथ खेल कुद करना मेरे दिल की चाहत है मा के खुशी भरे दिल से तुम उसे छेन के ले जाओगे मैया माया की जाल कभी इतनी मजबुत बन जाती है कि उसमें से मुक्थ होना मुश्किल है गोरक कोई सामन्या इंसान नहीं है गोरक एक सक्ती है पर महराज तेरे पास रहेगा तो वो संसार में खो जाएगा और मेरे साथ आएगा तो उसे जगत जानेगा इसलिए माया मेरी अमानत मुझे वापस देते नहीं जोगी राज नहीं चाहिए तो मुँ मांगा धन लेलो जड जवाहर अप लेलो ये हवेली देलो मेरा सर्वस्वो तुम्हारे चाणों में देने के लिए तैयार हूँ मैया मैं तुम्हारा भिक्षा पात्र इस तरह भर दूँगी कि तुम्हें भिक्षा के लिए भटकने की ज़रुरत नहीं पड़ेगी साधू को लक्स्मी के लालस दे रही है मैया अलग निरंजान यह देख ऐसे सोने के टुकड़े तो रोज मेरे पेरों के नीचे आते जिद मत कर मया दिया हुआ वचन पाल गोरा को सोब दे जोगी राज अगर आप जित करोगे तो मैं मेरी जान दे दूंगी तो आपको पाप लगेगा मैया जब तक मेरी अमानत वापस देनने का निलना ही नहीं लेगी तब तक यहां से एक कदम भी आगे नहीं बढ़ पाओगी अलग निरंजान मैं अभी जा रहाओं गाव के बाहर तेरा इंतिजार करूंगा मेरी अमानत ले करी जाओंगा वो भी तेरे हाथ से अलग निरंजान सरसुति स्वामी पुत्र प्राप करने के वक्त तुम बचन में बंद गई थे नहीं यह तो हमारा स्वभाग्य ही था कि कि हमें संता सुख मिला स्वामी में नहीं नहीं मुझे इस बात का कोई गम नहीं अरे तुम्हें पुत्र मिला तो मुझे मेरी मौद भी कुबूल है स्वामी स्वामी पुत्र वापस नहीं करने के तुम्हारे जित के कारण कहीं किसी दिन पुत्र और स्वामी दोनों को खो दोगी जो हो माहत्मा मट्टी और धोल से बच्चा बना सकता है जो माहत्मा पानी में अंजली डाल कर आग बना सकता है और माहत्मा की सकती को समझो और सब्दो गुरक को मैं नहीं सब्दो गुरक को मैं नहीं हे दूए को और यह सगाई भी तूटबरी को आगे यह जा सकती कि पर आप तो जा सकते हो रहे ऍप मारत रास्ते में निकला जा रहा है अपे से चिंटा करके बिकार में अपनी तबित खाया कर लोगे अरे पर अभी तक आये नहीं है अलाख निरंजन लो आगे आईये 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 सम्दी जी अरे मैं तो आपका बहचनी से इंतिजर करना था आपकी चींदा हो रही थी कहीं ये सगाय का सूप मुरद ना निकल जी सगाय के लिए ये मुरद ठीक नहीं है मतलब क्योंकि गोरक हमारी संतान नहीं महात्मा की अमानत है संसार वो नहीं बसा सकता सन्यासी बन सकता है अगर शादी के बाद अगर वो सादू बन गया तो इस बेचारी भोली भाली दुर्गा का क्या होगा इसलिए ये शादी ना हो यही बेतर है नहीं अलाख निरंजान अलाख निरंजान अलाख निरंजान सरस्वती आपके साथ मत खेलो सरस्वती जोगी की शप्ति को पहचानो सोब दो को रखो नहीं आखों के रतन को मैं अपने आखों से जुदान होने नहीं दूंगी ये मत भूलो सरस्वती गोरक को वापस सोपने के लिए तुमने अपने पती के सोगंद खाई थी हाँ हाँ खाई थी पर और अगर तुमने वापस नहीं लोटाया तो तुम्हारे माथे का सोभा की सिंदूर सदा के लिए मिड़ जाएगा नहीं जिद में आकर तुमने अगर बेटे की सगाई थी इससे पहले तुमारी पती की मौत हो जाएगी नहीं नहीं आंगन में मंगल कित नहीं बजेंगे बलकि शोख सबा होगी नहीं नहीं पुत्र को बचाने जाओगी तब पती को खोद होगी नहीं तुम्हें कौन चाहिए पती की पुत्र पती के पुत्र पती के पुत्र में दोनों रखूंगी समझी जाओ चली जाओ यहां से चली जाओ चली जाओ मा क्या हुआ बटा तुम ठीकते हैं तुम अब तक कहा थे मंदिर में था मा मुझे ऐसा लगाती वह महत्मा तुम्हें ले गए महत्मा हां बटा मा तुम्हें संसारी बनाना चाहती है और वह महत्मा सादू ! मुझे किसले मा ? क्योंकि मेरा बांचपन दूर करने के लिए उन्होंने मुझे व्यभूति गी ठी और मुझे स्वभागे की कसम देकर उन्होंने मुझसे वचन लिया था कि जब वो तुम्हें लेने आएंगे तब मैं तुम्हों उन्हें फोब दूगी हाँ मा, आज मुझे समझा रहा है कि मुझे मूर्ती में इतना दिल्चस्पी क्यों हो रहा था, मा, मेरे दिल में रात और दिन, अलग नाम का गुंजन क्यों होता था, मा, मुझे भगवा वस्तर क्यों भाता है, इस संसार में मेरा जी क्यों नहीं लगता था, ये सब तुम्हा मैं तो मेरे गुरुदेव की अमानत हूं मा तुझे ये अमानत सौपना ही पड़ेगा मा जिसने तेरी जोली भरी उसे तुम खाली हाथ लोटा दोगी मा नहीं मा नहीं कहां जा रहों बेटा मा तुम्हें पता है तुम्हारा दिल ने तोट सकता मैं तुम्हें दूखी नहीं देख सकता मा नहीं को अ तुम्हें क्या हो रहा है बेटा मुझे मेरे गुरु की आवाज सुनाए दे रही मा बुझे जाने दो मा बज्ड़ो बेटा क्यों रोक रही हो मा मुझे ये तुम्हारा बेटा मौत के मुँमें नहीं तुराजी खुशी मेरे संग चलकर मुझे उनके पास सौप कराजा अधीश है तो तुम्हें नहीं जाने दूंगी तुम्हें नहीं जाने दूंगी तुम्हें पैर पढ़ते हुं तो बच जाओ मज जाओ गोरक मज जाओ मुझे चाड़कर गोरक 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 तुम्हें उसके गुरू का आदेश मिला था वह उस महात्मा के अमानत है दुबेटी मैं उसे किस तरह से रोक सकती थी मेरा उसपर कोई अधिकार नहीं रहा जो महात्मा उसे वर्सों तक देखे नहीं उसका अधिकार कैसा बच्पन से उसे मैं पन मन से अपना पति मान चीकी हूँ कोरक पर मेरा अधिकार है मैं उसे कहीं नहीं जाने दूंगी मैं जाके देखती हूँ कि वह जोगी उसे कैसे ले कर जाता है छोड़ो मा मुझे जूरका मत जाओ अलाख निरन जानद आलाख निरन जानद आदेश गुरुदेव अभेवस जी गुरुदेव महराज, आप जीद गए, मैं हार गई, लो आपकी अमानत, स्विकार करो अलाख निरंजन जाओ बेटा नहीं, गोरक पर मेरे जिवा किसी का अधिकार नहीं, गोरक मेरा है मैया, कौन है तू? मैं वो हूँ, जिस पर गोरक के नाम की चुन्री उड़ाई जाने वाली थी गोरक संसारी होने के लिए नहीं, सादू होने के लिए जन्मा संसारी भी होगा, तो प्रभू को प्राप्त कर सकता है, और तुम्हारे देव-देवता भी संसारी है अब मेरे प्रेम को कुचल कर, आप कभी प्रभू नहीं प्राप्त कर सकते हैं दुर्गा, मेरे अंतर में अलग का नाम जाग उठा है, अगर मैं अब पीछे हट जाओ, तू ये मैं गुना करूँगा मेरे देल को तुम ठेश पहुचा कर, बदन पर विभूती लगाओगे, तो तुम्हें कोई पुन्य नहीं मिलने वाला गौरक दुर्गा, बेटी, मुझे इस तरह से तरपाओगे, तो मैं तुम्हें अलग का जाप करने नहीं दूगी अलग नाम जब कर, मुझे मेरे गुरुदेव के साय में रहना है तो जाओ, जाओ अपने गुरु के पास चले जाओ, पर याद रखना, एक दिन ऐसा आएगा, कि तुम पर तुम्हारे गुरु की छाया नहीं रहेगी अब तुम्हारी, तुम्हारी वज़े से मेरी सगाई तूट रही है, योगी जिससे, कि तुम भी किसी स्त्री के कामवासना के मोह में फस कर, तुम ये चोला उतार दोगे तब तुम्हें विश्वास होगा, कि तुम्हारे प्रभु सच्चे नहीं, लेकिन मेरी प्रेश सच्ची है, मेरी प्रेश सच्ची है तथा आस तू अलाख निरंग, आदेश गुरु देव अलाख निरंग, आदेश चलो वाच गुरक, आगे बढ़ने से पहले मुझे एक वच्चन देता जा बेटा कि मेरे अंतिम समय में तुम आओगे मुझे गंगा जल पिलाने, मुझे कांधा देने, आओगे न जरूर आएगा मैया अलाख निरंग, आदेश अलाख निरंग, आदेश स्वामी, स्वामी रमता जोगी रे, क्या है दोश इस लाभागी कीरे जोगी रे, तु ही बता दे दरदर भटे को मैं, तु ही बता दे रे प्रान मेरा जाई रे, रमता जोगी रे कानों में कुंडाल रे, जाटा दादी स्वामी कानों में कुंडाल रे, जाटा दारी फे तुझे को नमन में करू रे रे प्रानाम करू रमता जोगी रे लाल अखिया रे, भबत है तेरे का पाल में जी में टरे जाओं तेरे सिरुप को देख के रे रान निखन जाए रे, रमता जोगी रे जरा रुक जाओं तुमका जी भरके देख लो जरा रुक जाओं तुमें जी भरके देखूं ये जो जीवन है तेरे मिना प्रितम दुशवार है ब्रान निकल जाए रे लमता जोगी रे क्या है दोश स्लाभा की कीरे जोगी रे तु ही बता दे रे दरदर भटे खूं में तु ही बता दे रे प्राण मेरा जाए रे रमता जोगीर है अलाख निरंजान अलाख निरंजान अरे आप कौन आया है कुछ नहीं मा बिक्षा दे रही हूं संजो संजोडी ये क्या कर रही हो बिक्षा दे रही हो अरे इसे दिया हुआ सीधा दौरकादिश को पहुचेगा क्यों जोगी महाराच अलाख निरंजान और दौरकादिश मेरे बहो नहीं होएगे और मैं उनकी साली मेरे घर का उन्हें नहीं चलेगा अरे मैं तो चुटकी वराटा लेना आया था मैं थोड़ी ना तेरे लड़की को लेना आया था अरे ओ पगले बाबा संजु को मैंने गाउं से नहीं ढूंडा उसे मैंने जनम दिया है नाव मैंने पेट में रखा है चुठी बात है तेरे पेट में इतनी छोटी सी बात नहीं टिकती है तो इतनी बड़ी लड़की नाव मैंने कहां से टिकी होगी सिधी तरह से इसको मेरे साथ भेज दे वरना नहीं तो क्या वरना मैं तेरे को ले जाओंगा और जोगन बना लूँगा तुम मुझे जोगन बना गया ऐसा हाँ हाँ तो चलो मैं खोदी तुमारे साथ चलती हूँ और हम दोने मिलकर साथ में भजन मंदली करेंगे चलो अरे फिर तेरी लड़की क्या होगा अरे उसो तो शामल के साथ शादी करनी है तो फिर सादी करती क्यों नहीं उसने तुझे जात्रा करवाई तू वापस आई तो भी अभी तक सादी न ना तो तुम्हारे दाड़ी खेश लूगी हाँ तो डाड़ी तेरे बाप की है क्या बोला है शामल तू अरे एक तो इतने मेंगी जात्रा करवाई और खर्चा ना हो इसके लिए अब साधू बन गया और बीवी लेने आया हूँ बाबा बनके बीवी को लेने आये हो एक बा देरे वे इसके लिए पोल देता हूँ कराऊंगी कराऊंगी अगर तुम मेरे पती की तरह नकली निकले और बीच रास्ते में कभी टपक गए तो मेरी संजु तो विद्वा हो जाएगी ना इसलिए इंतजार कर रही हूँ आगे के 25 साल तक अगर तुम जिन्दा रहोगे ठ कोई बात नहीं मैं और मेरी अंजु जन्मों जन्मत तक एक दूसरे का इंतजार करेंगे लाओ संजु यह तेरे बिख्षा की भस्मा मैं मेरे कपाल पर लगा देता हूँ जये अंजु और उसकी माँ चलो बिटी कुछ खा लो ऐसे अनाज को ना बोलोगी तो तुम्हारी सोने जैसी काया सूख जाएगी मा मुझ अबागन की काया तो एक कैद खाना है उसमें फसी हुई जान उचलना चाती है उड़ना चाती है तो भी ये उड़ नहीं सकती और मौद भी उसकी मदद नहीं करती ऐसा मत बोलो बिटी गोरक ने तो भगवे वस्तरों का अपना लिया तुम उसकी कब तक रहा देखूंगी आसू तो आखों के आसो पालव है मा गोरक की विदाई का अवसर ही कहा है अवसर तो अब आएगा बेटी तुम्हारी शादी का मा मेरे भागे में अगर शादी लिखाई होती तो गोरक ऐसे वैरागे की तरफ नहीं भागता बेटी जो होना था सब वो हो गया सपना समझ के सब भूल जाओ बेटी अब तुम हम लोगों के बारे में सोचो बेटा तुम खाती नहीं हो और निवाला हमारे गले से नहीं उतरता शादी के लिए ना कह रही हो और हम चाहते हैं कि मौत का बाए मा तुम क्या चाहती हो तुम्हारी शादी या हमारी मौत मा हाँ बेटी हाँ बोल दो हमारी लिए शादी करके ना मैं सुखी रहूँगी ना किसी को सुखी कर सकती हूँ फिर भी आप अगर कहते हो तो मैं शादी करने के लिए तैयार हूँ बेटी मेरी शादी के बारात आएगी आंगन में मंड़क सजेगा गाजा बाजा बजेगा गाओ को खाना खिलाए जाएगा और तब तुम्हारी ये बेटी विदाई लेगी माईके को खुला कर हमेशा के लिए विदाई लेगी बेटी इस दुनिया से इस घर से मुझे मेरे बच्चे के याद आरे मुप्पलो मा मुप्पलो मा दवाई पीदो गोरक मेरा मेटा बेटी मैंने तो अब आशा छोड़ दिया है मगर मगर ये डटी हुई है कि एक दिन इसका बेटा ज़रूरी से मिलने आएगा तेरी इस सेवा का मूल हम किस तरह चुकाएंगे बेटी किस तरह किस तरह चुकाएंगे कैसे चुकाएंगे जब तक आप भोजन नहीं कर लेते तब तक भोजन नहीं करने कि मैंने प्रण ली है तेरे गुरू पर तुझे इतनी अटल स्रद्धा शर्दा ना होता तो गुरुदेव इस मायवी संसार को छोड़कर मैं आपके पास क्यूं आता मेरे मन में आपके लिए बहुत श्रद्धा है वाह बहुत अच्छा बहुत अच्छा वड़ा खाके मन प्रसंद हुआ गुरुख जाओ जाके गाओ में से दूसरे वड़े लेकिया हो जैसी आगया गुरुदेव अलग अलग अरे अभी तो तुम वड़ा लेकर गए फिर आगया हाँ मैया आपके हाथों का बना हुआ वड़ा मेरे गुरुजी को बहुत भागया थोड़ा और देदो और दया करो मा दया कोई डाकन नहीं करती खाना कोई मुफात में नहीं आता ऐसा मत कहो मा मेरे गुरु तुम्हारा कल्यान करेंगे तेरा गुरु ऐसा कुनसा बड़ा भगवान है मैया मेरे गुरु मेरे लिए तो भगवान से भी बढ़ कर है तेरे लिए अगर वो भगवान से भी बढ़ कर है तो वड़े के बदले में मुझे क्या दोगे बोलो मैया मेरे गुरु के नाम पर मेरा प्राण मागोगी तो वो भी मैं देने के लिए तयार हूँ तुम्हारा प्राण लेकर मुझे कांवा पाप में डाल रहे हो अगर तुम्हें तुम्हारे गुरु के नाम पर मेरा प्राण मागा होता तो वो भी मैं दे देत आपको ले मा ग्रहन कर मेरे गुरुदेव मेरी राह देख रहे हैं नहीं मा मुझे भीक्षा देखकर मुझे अपकार करो मेरे गुरुदेव तुम्हारी कल्लार करेंगे गुरुदेव गुरुदेव वड़े लाया हों वड़े लाया हों गुरुदेव नहीं सोने देव मुझे गुरुदेव मेरी भूग तो आपकी सेवा में त्रिप्त हो गई है ये क्या तो रो रहा है नहीं गुरुदेव ये तो बस यूहें बता जरूर कुछ हुआ है नहीं गुरुदेव आप तो सर्वब्यापी हो अगर तो मांता है कि मैं सरोस हूँ तो फिर तुने मुझे क्यों गुमा लिया गुरुदेव ये क्या तेरी आखो को क्या हुआ मामूली वड़े के लिए तुने तेरी आखे दे दी और मुझे इसका पता भी नहीं चलने दिया गुरुदेव आख तो क्या आपकी सिवावय मुझे प्राणा अर्पन करने पड़े तु भी मैं कर दूंगा अलाक निरंजन आखे खोलो बेटा गोरक हे गुरु गोविंद दोलो खड़े और मैं किनको लागू पाँ बलहारी आप ही बताओ अरे गुरु गोविंद आप ही बताओ गुरु जी बताओ उठो वस यह देख तेरे समने सारे ब्रह्मान के सर्जन हार खड़े है और तु मेरे पाउपल रहा है यह अउसर हमें से नहीं मिलता आओ उनके चरंड पर्स कर लो नहीं गुरु देप आपके चरंड कमल के आगे तुरी लोग के नात का कोई कीमत नहीं गुरु देप बेट बाउसर, रिद्धी, सिद्धी और वेश्परिवर्तन की तमाम सिद्धिया तुम्हें दे रहा हूं परन्तु इस सिद्धियों का उपयोग अच्छे कर्मों में करना अलाख निरंजन अदेश गोरक गोरक मेरा गोरक आगया मेरा गोरक मेरा गोरक वो आएगा एक दिन जरूर आएगा वो वचन में बंधा हुआ है हाँ वो वचन में बंधा हुआ है पर वो आए उससे पहले मुझे मौत आए तो उससे पहले मुझे जला मत देना मेरी आखे खुली रखना ताकि मैं उसे देख सकूँ ऐसा मत बोलो मा मैं तुम्हारे लिए खाना ले आओ तुम खाना खालो अब मुझे भूक नहीं मुझे भूक नहीं मा इस तरह से अनजल का त्याक करने से गोरख लोटकर नहीं आएगा तुम खालो तुम्हें मेरी कसम पेटी पेटी तुम पराई हो और मैं तुम्हारे अप्रादी तुम हमारी सेवा क्यों करती हो मा मंडब भले न सजा हो शेहनाई भले ना बजी हो तो भी मैं इस घर के बहु हूं मा पराई नहीं हूं मा दुरगा गोरख को हम समझ नहीं पाए या मुआ हमें समझा नहीं पाया कि गोरख क्या बात है गुरुजी बात नहीं बेटा वचन तेरी मा को दिये हुआ वचन कौन मा कैसी मा इस मायवी संसार से तो मैंने उसी वक्त नाता तोड़ दिया था जिस वक्त मैं आपके शरण में आया था शरण की बात है तो जा आखरी सास लेती हुई तेरी मा को अलाख नीरंजन ये ले तेरी मा की आत्मा को सांती मिलेगी मोक्स मिलेगा अलाख नीरंजन आदेश गुरुदेव मा मा तुम्हारा सपना सच हुआ मा गोरक आया है उठा मा मेरा गोरक आ मोत को भी रोक के रखा है मैं अब तक तुम्हारा ही इंतजार कर रही थी बिटा तुम्हारा ही इंतजार कर रही थी है बच्छा न पाए मैया को जल ले आया है बेटा मा के लिए मगर मोह माया से वंचित होकर अरे बेटा तो साधू संत हुआ रे अज भी खड़ी हूं गारा है मैं अन्य पर देरे याने की आशा में आज भी खड़ी हूँ मैं जंगल में मैं खड़ी हूँ जी हाँ जंगल में मैं खड़ी हूँ जी तेरे मेरा पे ये जीवन सूना है तेरे बिरहा पे ये जीवन सूना है हाज मैं तो अखेली हूँ दर दर मैं खिरू मैं जंगल में प्रीतम आजाओ जी सुने ले पुकार जी आजाओ प्रीतम जी सारा जग सुना लागे ये फुल भी तो काटा लागे सारा जग सुना लागे फुल भी तो काटा लागे हे पिया मेरा अगा में घर को आपर दे सिरे बनम जी आख में आसू है ये तो रुके ना रुके आख में आसू है कैसे भूलाओ तुछ को तुने तोड़ा भरोसा कैसे भूलाओ तुछ को तुने तोड़ा भरोसा ये जी मैं तो तेरी आद में बेरा गंपिया बन गई रे बालम जी आख में आसू है ये तो रुके नार के आख में आसू है तेरे आने की आशा में आज भी खड़ी हूं मैं जंगल में मैं खड़ी हूं जी हाँ जंगल में मैं खड़ी हूं जी कॉरुक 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 मैया हाँ जोगी एक अरजी करने मैं आई हूं इस जोगीन को भी मुक्त करते चले जाओ दुनिया की मोहमाया के साथ या आखरी रिष्टा भी तोड़ते हुए चले जाओ मैया संसार में हर एक को अपना साथी चाहिए होता है और तुम्हारा वैरागी वैसे भी एक सांखली तो है कि जिससे अकेले ही जकड़ना पड़ता है अपने मार्ग अलग हो गए है वैरागी पर मेरा मन तो तुमसे अलग नहीं हुआ है मैया तो कृष्ण था तो भी तो ये राधा को भूलकर मत्वरा में चले गए वह लक्ष्मन के साथ गई वह भाई के पीछे वनमास में चली गई तब ये तुम्हारी उर्मिला आवसु बहा रही थी तुम गोरक होकर गुरु के साथ चले गए अरे योगो योगो से मैं तुम्हें करते आई हूँ और तुम मुझे विरहा देते आये हो अब इस विरहा से मुझे मुक्ति दे दो गोरक मुक्ति दे दो जीवन मरण तो प्रभू के हाथ में है मिया, मेरे हाथ से तुझे मुक्ति मिले, इतनी शक्ति मेरे पास नहीं है मिया, जो शक्ति साधू में नहीं होती, वो सत्य में होती है वेरागी, मैंने अपने तन मन से तुम्हें पती माना है, अगर मैं सच्ची सत्य होगी, तो तुम्ह एक होगा हॉट कि थेखो तुम्हारे चरणों लाक बनके गिर पड़ेगा करें जीते जी माझे तुम्हारे साथ दरे सकी हाँ पर मिरी एकाकरी इच्छा है मेरी भी भूत तुम्हारे शरीर पर लगाते हुए जाना मेरे सर पर हाथ रख दो वेरागी और मुझे मुक्त करते जाओ मुझे मुक्त करते जाओ अलाख निरंजन अलाख निरंजन नात पंथी मचेंद्र नात को प्रणाम प्रणाम बजरंगबली यहां आने का कष्ट क्यों किया आपको कामरू देश की त्रिया की महराणी स्वर्ग में से स्रापितों के प्रुथी पे आई है उन्ता स्राप दूर करो प्रभू अब तो स्वयम सक्ति शाली हो एक मनुश्य को मुक्ति नहीं कर सकती हो क्या योगी राज उसकी मुक्ति मेरे हत्व में नहीं है तो फिर इसका निवारन क्या निवारन के लिए तो नाथी जी के चरणों में आया हो आप तो दिवय सक्ति शाली हो मेरी लाज रखने आप त्रिलोग तमा के राज में पधारो महावली यदि में त्रियार आज में जाओ तो मेरी साधना मेरी तपस्या पे कलंक लगेगा मेरा योग नास हो जाएगा योगी राज आप तो महाई योगी हो आपकी सक्तियों के सामने उसकी सक्तियों का कोई मूल नहीं है उस पस्च्याज भी आप उनसे ढर जाते हो तो आपकी इच्छा जिस्से कि तुम भी किसी स्थ्री के काम वासना के मों में फस कर तुम ये चोला बतार दोगे तब तुम्हें विश्वास होगा कि तुम्हारे प्रभू सच्चे नहीं लेकिन मेरी प्रेश सच्ची है बजरंग बली यदि मेरे योग की सक्तियों से आपकी मुक्ति होती हो और त्रियोत तमाका भी उद्धर होता हो तो मैं त्रिया राज में जाने के लिए तयार हूँ जाए स्री राम गोरक राज गोरक राज गोरक रुकोगो रुक अरे रुख जाओ भई मुझे अपके साथ ले चills बभगवा पेनन है मुझे सादू बन जाना है प्रभू का द्वार तो सब के लिए खुला है अल आक निरण जान आदेश रुक जाओ गोरख Champaugh वरगवावावाव dul तुम जाओगे तो मैं कुवे में कुछ जाओगी और अगर तू मुझे रोगेगी तो मैं दर्या में कुछ जाओगा तो मैं पाहाड से कुछ जाओगी तो मैं पाहाली की छोटी पे से गिर जाओगा मगर किसलिये भाई अरे इसकी महा काई महा, मुझे साधी करवाने की लालस देखे, तुझे आज साधी करूँगी, कल कर दूँगी, ऐसे बोलके नचवारती रहती है, उससे तो अच्छा है कि साधू बन जाना ठीक है शामल सुनो तजरा अरे तुझे जनम लेने के लिए पूरे जगर पे सिर्फ यही मा मिली, और मुझे भी प्रेम करने के लिए सारे जगर पे सिर्फ तू ही मिली, मुझे तो लगता है कि जब तक केरी मात जिंदा है ना, तब तक मुझे यह बीवी नहीं मिलेगी, इससे तो अच्छा है कि साधू यह बन जाओ अभी मुझे रख मत अभी मुझे रोकेगी तो मैं मोर जाओंगा जलो हाँ रहा इसके साथ हाँ ऐसे तो रोज बोलते हो पर शादी कहां करवा के देते हो अरे मेरे पगले मैं तो तुम्हारे प्रेम को जाच रही की मैं द्वारकादिश की साली हूँ ना हाँ बले सगे के सगे और अब मुझे भरोसा हो गया है कि तुम दोनों की प्रीज सची है बस अब आज के आज शादी अच्छा तो पलट तो नहीं जाओगी क्यूंके ये गोरकशनाच वापस नहीं आएंगे नहीं पलटूंगी हाँ तो फिर पधारिये गोरकशनाच जी और हमें आशिर्वाद देते जाईए कि हमारे घर पे गोनी भर जाए उतने बच्चे हो मेरे गुरुजी तुमारी इच्छा पुरी करेंगे अलाख निरंजन महाराणी सन्यासी हाजिर है जोगी महराज आप आप तो प्रभु की भक्ति पे चलने वाले हम तो पामर जीव है आप प्रकाश हो हम अंदक्कार है आज प्रकाश स्वयम अंदक्कार के आंगन में आकर खड़ा है मेरी रूप को देखने की चाहत में अच्छे खासे लोग भी भीक्षा पात्र हाथ में लेकर मौत में समागे और अभी आप भी भीक्षा पात्र लेकर आए हो त्रिलोद तमा भीक्षा लेने नहीं दिख्षा देने तुझे मोजाल के बंदन में से मुक्त करने आया हूँ मुझे मुक्त करने तुम खुदी अभी मेरे बंधन में हो तुम मुझे क्या मुक्त कराओगे मेरे वचन को स्विकारलो है त्रिलोत तमा बाकी हवा को कौन बान सकता है और लख्ती रंजन तुम मेरे बंधन से बच सकते हो योगी पर मेरे मरन सन्न वार से कोई नहीं बच सका योगी त्रिलोत तमा सस्त्र मुझे मार नहीं सकते है अगनी मुझे जला नहीं सकती है स्वयम यम्राज को भी मुरुत्यू से पहले मेरी इच्छा पुछनी होगी ये सक्ती मुझे भक्ती से मिली है घोर तपश्या के बाद मिली है त्रिलोत तमा तुभी प्रभु की भक्तिकार तेरा रूप का घमन छोड़ दे वो प्रभु हमेशा तेरे साथ खड़े भक्ती? तपश्या? मेरे नाजूक बदन को चुबह ऐसे कप्ड़े पहनू इस किम्ती अलंकारों के बदले मैं शरीर पर वीबुती लगाऊं वो भी प्रभु प्राप्ति के लिए मेरे रूप का मोल कम करने की भूलना करना जोगी इस रूप को पाने के लिए भले-भले देवता भी अपने देवत्व भूलने के लिए तयार है बड़े-बड़े महत्मा खुद के तब तोड़ने के लिए तयार है मैं अपना सर्वस्व छोड़के प्रभु प्राप्ति नहीं करना चाती जोगी जाओ, चले जाओ यहां से अवश्य जाओंगा, पर तुझे मो माया के बंदन से मुक्त करने के बाद इससे पहले तुम माया मोहग में फस जाओगे ये भेज तुमें अच्छा नहीं लगेगा प्रिलोतमा, ये लड़ाई है भोग की और जोग की, त्री की और सक्ति की देखते हैं, विधात आने किसके भागिये में विज़ेई लिखी है अलक निरंजन सस्त्र मुझे मार नहीं सकते हैं, अगनी मुझे जला नहीं सकती है स्वयम यम्राज को भी मृत्यू से पहले मेरी इच्छा पुछनी होगी ये सक्ति मुझे भक्ति से मिली है, घोर तपश्या के बाद मिली है प्रिलोग तमा, तु भी प्रभु की भक्तिकार तेरा रूप का घमन छोड़ दे पिलाग तमा, आश्टि भार गई एक जोगी को वश्मे नहीं कर सकी उन्हें वश्मे करना आसान नहीं है, वो एक तपसी है मेंका ने विश्वा मित्र का तब भंग किया था, खुद के रूप से भगवान भोलानाद भी वश्मे हुए थे, एक घिल्लन के वज़े से तुम भी इस जोगी को वश्मे करो, तुम्हारी कामवास्ता और काया से तुम्हारे रूप से हाँ, यही करूंगी जिसकी मैं युगो युगो से राहा देख रही थी, यह वही महापुरुश है देखती हूँ, मेरे रूप से कैसे बचते हैं अब मैं हूँ, और वो जोगी है काम की रूप से मैं हूँ, कामी मिन नजने की रूप से ढारे ओ जोगी जोग की रूप उतारू जोगी जोग की रूप उतारू काम की रूप से मैं हूँ, कामी मिन नजने से जाकी डारू जोगी जोगी की रूप उतारू जोगी जोगी की रूप उतारू पुरसी सजाओ, दुधन लाओ, अमरित जल छल खाओ लाट केगी योवन मेरा, लाजी शरम दी उतारो जोगी, लाजी शरम दी उतारो अंग से अंग लगा ले, योगी मेरा प्रेम तेरा है न्यारा योगी, जोगी के रोग उतारो जाओ कैसे छोड़के, जाओ कैसे छोड़के, तुझे मैं अपना हूँ नहीं, क्या करूँ बोल दे जाओ कैसे छोड़के, मन मोहीनी तुझे को छोड़के, जाओ कैसे दूर रे कंचन काया तेरी मन को लभाए कंचन काया तेरी मन को लभाए तुझ पे दोन जहाँ वार दू ऐसा मोहनी रूप तुझे ऐसा मोहीनी रूप तुझ ऐसा मोहीनी है देखा न तुझ सा कोई देखा न दिवानी बस में तुझ सा कोई देखा न दिवानी है बस में तु कर गई मुझे को बना दी दिवाना है बना दी दिवाना बना दी दिवाना मुझे को बेला चमेली चमपा तू तो गुलाब है बेला चमेली चमपा तू तो गुलाब है मर जाओ तुझ पे मैं तो मर जाओ तुझ पे मैं तो मर जाओ तुझ पे मैं तो काम की रूपस, मैं हू कामी नि नच रूपस दारे उजोगी जोग की रूपस अतारे उजोगी जोग की रूपस तारे कर दुछ कर दुछ कर मैं कर दुछ कर दुछ कर दो गुरुदेव कहां चले गए गुरुदेव स्वामी इस मोह काया में रमते हुए कभी आप मुझे छोड़ तो नहीं दोगे त्री-लो का नाच भी तेरी माय से बचनी सकता तेरे प्रेम के सामने स्वर्ग का शुक भी तुछ शुर्ग का पूरा सुख जुठकी बजाते ही तुम्हरे सेवा में हजिर करूंगी पर पुरूश के जात सूर पूरा करने वाली इस त्रीकों आखिर में पस्ता आना ही पड़ता है ना नहीं त्रिलो तमा तुझे पस्ताने का समय नहीं आए रहा मैं तो तेरे प्रेम का भुखा हूँ तुमारे इस लबो का मुझे रस पान करने दे गुरुदेव अजीब बात है यह महारा सो भिख्षा लिए बगर चलेगे अरे मुझे तो यह बेभान हुआ जोगी लगता है स्वामी कहां थी अब तत तो कब समझेगी तेरा वियोग मुझसे सहन होता ही नहीं है स्वामी अतिप्रेम अतिवियोग का कारण बनता है मुझे अभी वियोग सब तहीं नहीं सुनना है मुझे ऐसा होता है कि आज का ढलता हुआ सुरज फिर वापस उगे ही नहीं और तू हम्मेशा मेरे पास रहे पर मेरे जीवन में सुक का सुर्योदय होना बाकी है मतलब मैं मैं हमारे संतान की मा बनने वाली हूँ यहां बोल रही है अलाख नीरांचा देखो तो कितना सुन्दर साधू है बेचारा जवानी में जोगी बन गया महराज, महराज महराणी को पुत्र हुआ पुत्र हुआ? ये लो, पूरे राजे में धन्डवरा पिट दो के महराज को पुत्र हुआ सब के मुँ मिठे करो और सोना माटो हे भगवान अरे चूप हो जा क्यों इतना रो रहे हो ये तो पूरा प्रे बाप पे गया है अब क्या हुआ? अरे क्या है ये शामन्तू? जरा तो शरम रखते अरे ये जूले जुलाते जुलाते मेरे हाथों में दर्द देने लग जला है तो दर्द तो होगा न, द्वार का वाला तुम्हारा बहनों तुम्हारी दोरी ना खेचे, उसमें मैं क्या करूँ, बाकी रही संसार की बात, तो ये सब तो भगवान की माया है, पर जापती जिन्दीगी और ये माया में मेरा क्या कसूर? हाँ, अभी तक तो तुमने सारी चिन्दीगी खाने में ही गुजारी है, उपवास के आठार पेड़े, और वो गरम गरम दूद, और धेर सारे फलों मिठाए की क्या मजाए लिए, तो अभी ये सेवा का मेवा का मिठा मेवालो, आप तो ये बच्चों को सुला दो, मुझे न पकलिफ नहीं होती, मैं तो बाहर ही गरमी में मर रही हूँ, चल अभी आज तो बहुत खेला है, चुप चाप सोजा, आखे बन कर, मैं नहीं सूँ, पहले मुझे कहानी बताओ, अच्छा तो देख, कल की कहानी आगे सुना कर, फिर वो राजकुमार उसके गोड़े पे चला अरके बैट गया, और घोड़ा भगाने लगा, खब्रा, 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 खब्र मेरा प्राव है मेरा सर्वस्व है गुरुदेव गुरक गुरक कों गुरक हां इसे तुम्हारा क्या रिष्टा है ने कुछ नहीं कुछ नहीं स्वपन था स्वपन सोजाओ स्वामी सोजाओ कि गुरक कौन होगा मेरे स्वामी को यहां से लेकर तो नहीं जाएगा नहीं नहीं मैं गुरुक को यहां आने ही नहीं दूंगी अगर मेरे राज में कोई भी जोगी आएगा तो उसका सर्थर से अलग कर दिया जाएगा योगी महराज मेरे अलग का जवाब क्यों नहीं दे रहे हैं? आप तो नाक संप्रादाय के हो दूराचारी गुरु के सिशिय की हमारी टोली में कोई जगा नहीं है कानिफनाथ गोरखनाथ तेरे गुरु ने हम साधूओ का नाक काटा है जगत को सच्चा मार्ग दिखाने के बढ़ले स्वयम मार्ग भूलके नरक के रास्ते पे गए नहीं मेरे गुरु देव मार भटक जाएं ये हो ही नहीं सकता ऐसा ही हुआ है उसने भी अभिचार को स्विकर के सन्यास छोड़ दिया है हमारी विरादरी को स्ट्रियों के नाम से भी दूर रेने का आदेश है तब ये मशिंद्रनात स्ट्री वास्तना में अपनी भोगली लग भोग रहे है नहीं खानिफनात मेरे गुरु देव के लिए ऐसे शब्द निकाल रहे हो ये सुनना मेरे लिए पाप है पाप और पुन्ये की इतनी परवा हो तो जा जाके देखिया क्या सच है क्या नहीं खानिफनात अगर ये बास सच है तो मेरे गुरु देव को मैं छुड़ा के लाओंगा जब तक मैं अपने गुरु जी को वापस ना ले आता तब तक अलग का में जाप करूं तो अलग मुझे नष्ट करदे आलग निरंजन अलग निरंजन ये ले अ ये ये अ कें कहां छुप गये गुरुजी गो रख आया गुरुजी गोरक आया गुरुजी आपको ढूंडता ढूंडू मैं बन बन गुरुजी आजाओ मेरे गुरुजी आप हो मेरे गुरुजी मैं तो चेला हूँ कहा हो गुरुजी ए दुनिया दिवाना श्रिष्टी रचाए जी बूद बूद सागर किया गुरुजी आपके चरणों में ही मेरा तो जीवन अरपड है जीवन अरपड गुरुजी जीवन अरपड है कहा है ओ गुरुजी मचिंदरा गुरुजी पेर ठक गए है अब तो ठक चुके है नैन मेरे पर अब तक कोई ठार ठिकाना ना मिला जी मचिंदर जोगी मेरे ओ मेरे नात जी वन वन ढूंडू कहा कहा गुरुजी मेरे कहा हो जी गुरुजी मचेंदर ओ पता नहीं कहा हो तुम कौन से गाओं में जहां भी हो तुम गुरुजी आजाओ रे मचिंदर ओ मेरे गुरुजी गोरक ढूंडे तुझे गुरुजी धरम समझाओ जी आओ जी मचेंदर ओ आओ जी मचेंदर गोरक आया है गुरु मुझे को वचन दे के कहां चले तुम तो हो गुरुजी मेरे तुम ही हो गुरुजी मेरे तुम मेरे गुरुजी मैं तो चेलामूं कहां हो है मेरे गुरुजी आला कनी रन्जान आला कनी रन्जान आला कनी रन्जान योगी राज मेरी तमाम सक्तिया भी आपको हरा ना सकी आपका परिछे महाबली मच्छिंद्रनात का शिष्य हूं गोरग परन्तु प्रभू मेरे मार्ग में विगन डालने की कारण क्यूंके त्रिया राज का रक्षन करने का काम मेरा है उसकी हद में कोई भी पूरुस प्रवेश नहीं कर सकता है आप महन शक्ति शाली है परन्तु गुरुदेव को त्रिलो तमा की माया से मुक्त नहीं कर सकोगे इसलिए वापस जाईए महाबली अगर मैं अपने गुरुदेव को छोड़ाय बगर पीछे हट जाऊ तो मुझे लानत है धरम संभालने जाओगे तो जान खोदोगे त्रिलो तमा की शक्ति को कम मत समझना और मेरी शक्ति को भी इतना कमजोर मत समझे महाबली ये आपका अभिमान बोल रहा है अभिमान नहीं ये मेरा आत्मविश्वास है आत्मविश्वास को अभिमान में परिवर्थित होने में समय नहीं लगता गुरकनात गुरुदेव को मुक्त कराते समय ये बात का ध्यान रखना कि आपका आत्म इश्वाज अभिमान में ना फिर जाए कैसे भी हो वो तुम्हारे गुरु है हाँ महाबली वो मेरे गुरु जी है और उनके लिए जनम जनम मुझे नर्क जहलना पड़े तो भी जहल कर मैं उन्हें मुक्त करा कर रहूँगा पीछे नहीं हटूगा पर स्त्रिया राज में पूरुष का कदम रखते ही सरधर्ण से अलग करने का महारानी त्रिलोत तमक का हुकम है आप महारानी के महल में पाउं कैसे रखोगे अना निरंजन अना निरंदन झाल प्राज बाजकर प्राजकर प्राजकर झुट मिचनेर कोड़ गाया अव्पर छिप मिचनेर कोड़ माया दासियो इसे दर्बार में हाजिर करो कौन हो तुम गुरुदेव इस मायवी रानी के रूपे इतने मगन हो गये हैं कि आप अपनी शिशे को पेचान नहीं पा रहे हैं कौन गुरुदेव अलाख नी रंजन तुम यहां किसलिए आये हो मैं अपने गुरुजी को लेने के लिए आये हूँ गुरुदेव तुम्हारे गुरुदेव के उसी वग मृत्य हो गई जिस घड़ी उन्होंने मेरे प्यारे रूप को खुद के बाहों में जकड़ा था मैया यह तुम्हारे गुरुदेव नहीं है गोरक यहें तिलुत्तमा के पति नौनात के पिता महराज मचिनरनाथ इनकी बई belongी आत्मा अभी जीवित हैं मैया आत्मा कटोर तपश्यार्य करके स्वर्ग जाती है है यह स्वर्ग इने मिला है मेरे राज्य में मैया इनसे प्रभु प्राप्त हुई है पुत्र प्रेम में रास्ते पे चलने वाला कुत्ता हाड मास खाता है और संतान को जन्म भी देता है वो रख तुम्हारे इतनी हिम्मत कि तुम अपने गुरू का अपमान कर रहे हो जाओ, चले जाओ यहां से मैया, मैं अपने गुरू जी को लिये वगर वापस नहीं जाओंगा तुम्हें पच्ताना पड़ेगा मा, पच्ताना तो संसारी को पड़ता है, भगवाधारी को नहीं ऐसा भेश तो तुम्हारे एक दिन गुरू को भी उतारना पड़ा था जाओ, वापस लोट जाओ गोरक नहीं तो एक दिन तुम्हें भी उतारना पड़ेगा मैया, इस देह को त्याग करके वैर्यागोई को छोड़कर वासन को गले नहीं लगाऊंगा मैं गुरू देव, आप अलग नात को याद कीजे गुरू देव वही तो आपके देव को पवित्र कराएगा आपका संदमान बढ़ाएगा गुरू देव अपना हसी उड़ रहा है गुरू देव, चलो गुरू देव, चलो यहां से इस बाबा के बातों में मत आये स्वामी ये तुम्हें ले जाने के बहाने से तुम्हारा सर्वस्व लूटना चाहता है ये वैरागी नहीं, तुम्हारा वैरी है इसकी जबान से जहर्ट पक रहा है ये तुम्हें नहीं मुझे ले जाना चाहता है गोरक तेरी ये दुश्टटा सिश्य होके गुरु को शिक्षा दे रहा है जिसने तुझे बहराक का रास्ता दिखाया उसे तु बहराक का पाट पड़ा रहा है शमा किजे गुरुदेव शमा किजे चला जा यहां से धक्का मार के बहर फेख दू उससे पहले में इए आखों से तु रोजा नहीं गुरुदेव नहीं जहां आप वहां मैं जहां काया वहां छाया आपको अकेला छोड़कर मैं कहीं नहीं जाओंगा मगर मैं आपको अकेला छोड़कर कहीं नहीं जाओंगा गुरुदेव कहीं नहीं जाओंगा पिताजी अरे मेरे बेटे क्या हुआ बेटा पिताजी पिताजी मैं ना आत्मा गिर पड़ा अरे बेटा तुझे लगा तो नहीं है न बेटा नहीं कैसे गिर गया मेरे बेटा गुरुदे अगर एक ठोकर लग जाता है तो ये शरीर क्या आत्मा भी खंडित हो जाता है तुछ उपरे गौरक दाशियो किसी की जरुरत नहीं आज से ये गौरक हमारे बालों को नहलाएगा उसके कपड़े धोएगा उसकी सेवा करेगा मिया गुरु की छाय में रहना है न तो इसे ले जाओ इसे निला दुला कर साफ करके ले आओ जाओ इसे ले जाओ गौरक अदेश ले जाए इसे गौरक तेरे गुरु पुत्र प्रेम में अंध्य बन चुके है जब तलक ये माया नहीं मरेगी तब तक गुरु साधू नहीं बन पाएंगे मार दाली से और मुक्च कर अपने गुरु को मार दाली से मार दाली से क्या कि तुने मेरे बैटे को मार दाला नहीं नहीं गुरु देव मैं तो आपकी आज्या की पालं कर रहा हूं समस्या की जड़कों ही खतम कर दिया और ये मर गया तुम तो अपने गुरु देव को वापस लेने के लिए आये थे कि मेरे जान से भी प्यारे पुत्र को मौरने के लिए थे कि मैं सची कह रही थी ना यह कोई वेरागी नहीं पर वेरी है वेरी क्या देख रहे हो गाश्यों ले जाओ इसको नई तो काट के टुक्ले टुक्लें कर दूंगा इसके देजाओ इसे गुरुदेव गुरुदेव इस मोह जाल में फसकर अपना जीवन बर्बाद मत करिये नाग बैंस को कलंक मत लगाए गुरुदेव मत लगाए गुरुदेव नाग बंसो कलक मत लगाए पानी पवन का महल बनाया ये प्रभु प्यारा भंगला बनाया मेरे प्रभु मेरे दाता जी कितने शान तुमारा है नात जी ओ जी रे गंगा खड़ तुमारे दर पे जोगी दाता रे दाता जी मैं हूँ छेला आपका नात जी चंद्र सुरज दोनों जोत जले हैं जी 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 आरा मेरे सुमरत दाता जी मैं हूँ छेला आपका नात जी हो जी रे गंगा खड़ा चाक में दान मेरे दाता मेरे दाता जी दाता जी तुम हो गुर मैं हूँ छेला जी तुम हो सुन्दर मोहिर नारे जी मेरे गुर जी भटक गए तुमने क्या पिलाया मेरे नात जी को तुम हो गुरू मैं हूँ छेला नात जी हो जी रे गंगा खड़ा चाक में दान मेरे दाता मेरे दाता जी दाता जी तुम हो गुर मैं हूँ छेला जी गुरू प्रताप जोगो रख बोले जी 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 गुरू प्रताप जोगो रख बोले वो तो यमदत जोग कमाया मेरे सुमरत दाता जी तुम हो गुरू मैं हूँ छेला नात जी हो जी रे गंगा खड़ा चाक में दान मेरे दाता मेरे दाता जी तुम हो गुरू मैं हुचेला जी आलक नी रंजन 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 आदेश यह क्या कर रहे है स्वामी आप कहा जा रहे हो अलक के आदेश का पालन करने मैं या भाई सवरात्री का संग तुम पलबर में भूल गए स्वर्क की सीमा तक मैंने पहुचाया मुझे भूल गए नाथ अलक का जाब करना है तो यह महल तोड़कर यही मंदिर बना देती हूँ जरी के कपड़ की जोली बना देती हूँ सोने का चिम्टा देती हूँ चांदी की चाक्णी देती हूँ हीरा मोती के पादू का देती हूँ नहीं मैया एस्वरिय से आराम मिलता है और अभिमान जाग जाता है पर इस्वर नहीं मिलते है अगर यहां से जाना है था तो मुझे माता के बंधन में बांधा ही क्यों मेरे दिल में मा की ममता क्यों जगाई मुझे बेटा दिया किस लिए तुम्हारे शीशे ने मेरे बेटे की जान ली किस लिए मुझे इस तरह निराधार करने से पहले मेरी एट अधुरी इच्छा पूरी करते जाओ जोगी मैं आपकी सामने छोली फैलाती हूँ मेरे बेटे को जिनदा करते जाओ मेरे बेटे को जिन्दा कर देजा मैया तेरे इच्छा आवश्य पुरी होगी अलाख निरंजन अलाख निरंजन अलाख निरंजन आपके शक्ति दुरलब हो चुकी है इस बच्चे को मैं जीवन दान दुगा अलाख निरंजन अलाख निरंजन जीवन दान देने की तुम्हारे में ताकत नहीं थी तो तुमने मेरे बेटे की जान क्यों ली मैया तिसरी बार अलग का जाब करता हूं अगर मेरी शक्ति से जीवित न कर सके तो मेरे गुरुदेब को आपको सवकर यहां से चला जाओंग मैं गोरकनात जब तलक गुरु को छुडाने का तुम्हारे मन में घमांड है तब तक तुम मिन नात को जीवित नहीं कर सकते कैसा भी हो गुरु तो गुरु होता उसके आदेश और आशिस के बिना तुम यह कारिय नहीं कर सकते सची बात है पवन पुतर जी जाए स्री राम शमा किजे गुरुदेब आदेश मांगने वाला यह वज आपको आदेश दे चला मैं मैंने आपको आदेश दिया यह जानकर मुझे गर्भ हुआ गुरुदेब शमा किजे मुझे शमा किजे मुझे कल्यान गोरक मिन नात को फिर से जीवित कर आदेश गुरुदेब अलाक निरांजार मैया आज तु श्राप से मुक्त हुई मिन नात भी नवनात में एक नात कहलाएगा संसार में उसकी पुजा होगी अलाख निरंजन अदेश अलाख निरंजन अदेश अलाख निरंजन अलाख निरंजन अलाख निरंजन अदेश आप तु मेरे साथ हो फिर ये कौन है गोरक गुरुदेव गुरुदेव आपका ये भव्यरुप मैं कुछ समझ नहीं पाया गुरुदेव ये ही है मचिंद्र नात की माया अलाख निरंजन अदेश